लीजिए सुनिए शरद चंद्र चट्टोपाध्याय के लिखे उपन्यास, देना पावना के सोलहवें भाग को मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में। चैत की संक्रांति बिना उपद्रव के कुशल से बीत गई। शिवशंभू के गाजन के मेले में कहीं कुछ भी विघ्न नहीं हुआ। दर्शकों के दल अपने अपने घरों को लौटे। दुकानदार दुकानें उठाने लगे। हवा में पकी खाने की चीजों की गंध भी फीकी हो चली और गेरुआधारी लोग भी चिल्लाना छोड़कर घर के काम धंधों में लगने की आवश्यकता का अनुभव करने लगे। चारों ओर की जलवायु में सुख दुख का वही परिचित सिलसिला दिखाई दिया। केवल चंडीगढ़ की भैरवी के शरीर में जाने किस रोग ने प्रवेश किया कि उसका वो पहले का चेहरा फिर नहीं लौटा। एक प्रकार के भय से उसका मन जैसे दिन रात चौंकता रहा। षोडशी को आशा थी कि मेला उत्सव के ये कई दिन निर्विघ्न बीत जाएँगे। कारण देवता को क्रोधित करने का उत्तरदायित्व और चाहे जो कोई अपने सिर पर ले, पर जनार्दन राय नहीं लेना चाहेंगे। ये षोडशी निश्चित रूप से जानती थी। लेकिन अब फिर भी दिन इस तरह चुपचाप बीतने लगे जैसे अब कोई हंगामा या झगड़ा नहीं है। सब समाप्त हो गया है। लेकिन सचमुच ही समाप्त नहीं हो गया था। आड़ में छिपे छिपे किसी घटना की तैयारी हो रही थी। वो आशंका केवल षोडशी को ही नहीं, सभी के मन में थी। उस जमीन से संबंधित किसानों के पास आज षोडशी ने सूचना भेज दी थी। देवी की संध्या आरती के बाद मंदिर के आँगन में उनके जमा होने की बात थी, किंतु आरती समाप्त हो गई। रात के आठ बजे, फिर दस बजे का समय भी हो आया, मगर कोई भी न दिखाई दिया। जो लोग नित्य प्रणाम करने आते थे, वे प्रसाद लेकर चले गए। पुजारी भी चला गया और मंदिर के नौकर ने द्वार बंद करने की अनुमति मांगी। अब और इंतजार करना व्यर्थ है, और कुछ न कुछ हुआ अवश्य है, इसमें भी संदेह नहीं। किंतु क्या हुआ है, ये ठीक न जानकर षोडशी को बड़ी घबराहट मालूम होने लगी। इसी समय धीरे धीरे सागर आया। उसे अकेला देखकर षोडशी ने व्यग्र होकर प्रश्न किया, इतनी देर कर दी सागर? लेकिन और कोई तो आया नहीं। क्या इन लोगों ने सूचना नहीं पाई भैया? सागर ने कहा, पाई क्यों नहीं मां? मैं स्वयं घर घर जाकर तुम्हारी इच्छा बतला आया हूँ। षोडशी ने शंकित होकर पूछा, तब? सागर ने कहा, जान पड़ता है आज कोई समय न निकाल पाएगा। हुजूर के कचहरी घर में सोलह आना आज पंचायत थी, वो अभी अभी समाप्त हुई। पंचू, अनाथ, राममय, नवकुमार, अक्षय, मायती, मैं हमारे बूढ़े विपिन काका तक अपने जवान लड़कों के साथ वहाँ थे। कोई रह नहीं गया माँ।
मैं भी चकोतरे के पेड़ के नीचे दीवाल से सटा हुआ खड़ा था। षोडशी ने कहा अच्छा नहीं किया सागर, कोई देख लेता? सागर ने हंसकर कहा, अकेला नहीं गया था माँ, ये साथ में थी। ये कहकर उसने बाएँ हाथ की लंबी बाँस की लाठी स्नेह और आदर के साथ दाहिने हाथ में लेकर दिखाई। षोडशी ने कहा, लेकिन ये पंचायत तो यहीं होने वाली थी। सागर ने कहा, होने वाली तो थी और हुजूर के भोजपुरी जवानों की इच्छा भी थी, लेकिन गाँव का कोई राजी नहीं हुआ। वे तो इसी ओर के आदमी हैं, शायद हम चाचा भतीजों को जानते हैं। षोडशी ने क्षण भर चुप रहकर पूछा, सभा में क्या तय हुआ? सागर ने कहा, सब ठीक ही रहा, इसी मंगलवार को लड़की का अभिषेक समाप्त होगा, लेकिन तुम्हारे लिए भी कोई चिंता की बात नहीं है। काशीवास के लिए प्रार्थना करने पर सौ रुपये पा सकोगे। षोडशी ने पूछा, प्रार्थना किससे करनी होगी? सागर ने कहा, जान पड़ता है हुजूर के ही पास। षोडशी ने पूछा, और सबका क्या हुआ? जिनकी जमीन जमा सब गई, उनका? सागर ने कहा, डर की बात नहीं है माँ, हमेशा से होता आया है, उसमें से वे बाहर न जाएँगे। यही जो उस दिन प्रजा की ओर से पाँच हजार रुपये नजराने के दाखिल हुए, उसकी लिखा पढ़ी के कागजों को तो राय महाशय के संदूक के अलावा और कहीं स्थान नहीं मिला। नहीं तो उनकी एक बार आज्ञा देते ही सब लोग आज भीड़ करके वहाँ जाते ही क्यों? षोडशी ने कुछ देर चुप रहकर कहा, और तुम लोगों का? सागर ने कहा, चाचा भतीजों का। फिर जरा हंसकर कहा, ये व्यवस्था भी उन्होंने कर दी है। सात दिन तक कुछ चुपके तो बैठे नहीं रहे, पक्के आदमी हैं। पुलिस और दरोगा मुट्ठी के भीतर हैं, दस कोस के भीतर कहीं एक डाका पड़ने भर की देर है। जानती तो हो माँ, दो साल की सजा एक बार काट आए हैं, इस बार दस साल की होगी। काका को स्वर्ग लाभ इसी के बीच में हो जाएगा। लेकिन हाँ, मेरी उम्र अब भी कम है, शायद और एक बार देश का मुँह देख सकूँ। ये कहकर वो हंसने लगा। षोडशी डरकर बोली, हाँ रे, ये क्या तुम सच समझते हो? सागर ने कहा, समझते हैं, ये तो आँखों के आगे साफ ही देख रहे हैं माँ। जेल के बाहर हम लोगों को रख सके, ये अब किसी के वश की बात नहीं। बस दो एक महीने की देर है, शायद अपनी आँखों से ही देख कर जा सकोगी माँ। षोडशी ने कहा, और जो लोग वहाँ गए हैं उनकी? सागर ने कहा, उनकी दशा तो हम लोगों से भी बुरी होगी। जेल में खाने को देते हैं, वहाँ हम लोग दो कौर खाने को तो पाएँगे, पर ये लोग वो भी न पाएँगे। नालिशों की डिग्री होने भर की देर है बस। उसके बाद राय महाशय की अपनी जोत में मेहनत मजदूरी करके दो मुट्ठी खाने को जुट जाएँ तो ठीक है।
नहीं तो असम के चाय के बगीचे तो हैं ही। क्यों माँ, तुमको भी क्या याद नहीं आता कि उस बार के बेने के किनारे हम लोगों की कितने काश्तकार बाउरियों के घरों की बस्तियाँ थी? किंतु आज वे सब कहाँ हैं? कितने ही कोयला खोदने चले गए और कितने ही का चाय बगीचों को चालान कर दिया गया। लेकिन मैंने बचपन में उनके पास जमीन जमा हल बैल सब कुछ देखा है। दो मुट्ठी धान का ठिकाना उन सभी के था। आज उनका आधा एक कौड़ी नंदी का है और आधा राय महाशय का। षोडशी मौन भाव से खड़ी खड़ी सारे मामले की गंभीरता अनुभव करने लगी। अभी उस दिन जो लोग दल बांधकर उसके पास आश्रय मांगने आए थे, वे ही आज उसे असमर्थ जानकर प्रबल की आंखों के इशारे से उसी के विरुद्ध मंत्रणा करने के लिए जमा हुए हैं। उस दिन के उनके सारे संकल्प न जाने कहाँ उड़ गए। जो प्रबल हैं, जो धनी हैं, जो धर्म ज्ञान रहित हैं, उनके अत्याचार से बचने का दुर्बल के लिए कोई मार्ग नहीं है। कहीं इसकी नालिश नहीं चलती, इसका न्याय विचार करने वाला कोई नहीं, भगवान भी नहीं सुनते। संसार में ये चिरकाल से बिना किसी बाधा के होता आ रहा है। ये जो आज इतने लोग जाकर केवल एक प्रबल आदमी के पैरों के तले अपने विवेक, धर्म, मनुष्यत्व सब की बलि देकर किसी प्रकार जीवित रहने का थोड़ा सा आश्वासन लेकर घर लौट आए, इसकी लज्जा, इसकी दीनता, इसकी व्यथा चाहे जितनी बड़ी हो, जहां तक देखा जाता है इन दुखियों को इस कौशल के सिवा और कुछ भी नहीं सूझता। जिस अन्याय ने इतने मनुष्यों को इस प्रकार अमानुष बना दिया, उसे नष्ट करने की शक्ति इतने बड़े संसार के विधान में कहाँ है? जिस सागर सरदार ने उस दिन दुखियों का पक्ष लिया था, उस दुर्बल की इतनी बड़ी स्पर्धा का उससे हजार गुना बड़ा दंड उसके लिए रखा हुआ है। छुटकारे का कोई मार्ग नहीं है। षोडशी एकाएक पूछ बैठी, अच्छा सागर, ये सब तूने किसके मुंह से सुना? सागर ने कहा, स्वयं हुजूर के मुंह से। तो ये सब उन्हीं की चाल है? सागर ने सोचकर कहा, क्या जाने मां, लेकिन जान पड़ता है इसमें राय महाशय भी शामिल हैं। षोडशी ने मौन रहकर फिर कहा, अच्छा सागर, तू बता सकता है कि जमींदार मेरे ऊपर अत्याचार क्यों नहीं करते? मैं तो टूटी झोपड़ी में अकेली रहती हूं, इच्छा करते ही तो कर सकते हैं। सागर हंसा, फिर बोला, किसने तुमसे कहा मां कि तुम अकेली रहती हो? मां, अपना परिचय अपने ही मुंह से हमें नहीं देना चाहिए, गुरु का निषेध है। कहते कहते सहसा अपने बलिष्ठ दाहिने हाथ की पांच उंगलियों से इस्पात की सणसी की तरह लाठी को कसकर पकड़ लिया और कहा, जिसके डर से चंडी के मंदिर में न बैठकर सोलह आना की पंचायत आज एक कौड़ी के कचहरी घर में हुई, उसी के भय से कोई तुम्हारी झोपड़ी के पास नहीं फटकता। हरिहर सरदार के भतीजे सागर का नाम दस बीस कोस के लोग खूब जानते हैं। तुम्हारे ऊपर अत्याचार करने वाला आदमी तो मां इधर पचास गांव में कोई ढूंढे भी न मिलेगा।
षोडशी की दोनों आँखें अकस्मात जल उठी। बोली, सागर, ये क्या सच है? सागर ने झुककर उसी क्षण अपने हाथ की लाठी षोडशी के पैरों पर रखकर कहा अच्छा तो माँ, वही आशीर्वाद दो ना कि मेरी बात झूठ न हो। षोडशी की आँखों की दृष्टि एक बार कुछ कोमल होकर फिर उसी प्रकार जलने लगी। उसने कहा अच्छा सागर, मैंने तो सुना है कि तुम लोगों को प्राणों का मोह नहीं है। सागर ने हंसकर कहा, तुमने झूठ सुना है, ये भी तो मैं नहीं कहता माँ। षोडशी ने कहा, केवल प्राण दे ही सकता है, ले नहीं सकता। एक आज्ञा देकर आज ही रात को क्यों जाँच नहीं लेती माँ? कहकर उसने षोडशी के मुँह की ओर दोनों आँखें खोलकर देखा। उसकी ओर देखते ही षोडशी विस्मय और भय से एकदम आवाक हो गई। सागर की दृष्टि एक पल में ही बदल गई। वो स्वाभाविक चमक नहीं है, वो तेज नहीं है, वो कोमलता न जाने कहाँ छिप गई है। निष्प्रभ, संकुचित गहरी दृष्टि है। ये जैसे अब वो सागर नहीं है, वो जैसे और कोई है। उसने कहा, रात अभी अधिक नहीं हुई, बहुत समय पड़ा है। माँ चंडी के किवाड़ अभी खुले हैं। माँ, तुम्हारी आज्ञा सुन ली है। अच्छी बात वही होगी माँ, पाप की समाप्ति कर दूँगा। तुम्हारा सागर सरदार झूठा अभिमान करके नहीं जा रहा है। उनके बाप दादा के हाथों की मज़बूत लंबी लाठी षोडशी के पैरों के पास तब भी पड़ी थी। झुककर उसे उठाकर वो तुरंत सीधा खड़ा हो गया। षोडशी ने बोलना चाहा, उसके ओठ कांपने लगे। उसने मना करना चाहा, पर मुँह से आवाज़ नहीं निकली। भूकंप के समुद्र की तरह अचानक उसके सारे हृदय में खलबली मच गई और क्षण भर के लिए सागर की ये बिल्कुल ही अपरिचित घातक मूर्ति उसकी आँखों के आगे से अदृश्य हो गई। सागर ने कुछ कहा, लेकिन वो समझ न सकी। केवल इतना ही उसने अनुभव किया कि सागर पृथ्वी पर माथा टेक कर प्रणाम करके तेज़ी से चला जा रहा है। अभी आप सुन रहे थे शरदचंद्र के लिखे उपन्यास, देना पावना के सोलहवें भाग को मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में।